देखिए, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये वीडियो इस इंटेंशन के साथ में बनाया गया है कि जो भी बच्चा इस वीडियो को देखे तो वो नीट एग्ज़ाम के लिए उसका आखिरी ड्रॉप होना चाहिए। और मैं आखिरी ड्रॉप के तीन एक्सट्रीम आपको बता रहा हूं। अगर आप इसमें से कोई सा भी एक फॉलो कर सकते हैं साल भर, जो यहाँ पर MSP बैच में जितने बच्चे ऑफलाइन आने वाले हैं उनको ये तीनों फॉलो करने हैं, लेकिन आप अगर सिर्फ ये एक फॉलो कर सकते हैं तो मैं आपको ये गारंटी के साथ में कहता हूँ कि ये आपका आखिरी ड्रॉप होगा। उसके बाद आपको किसी फॉर्मेट में कोई ड्रॉप करने की ज़रूरत नहीं होगी। या तो ये होगा कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा इससे, या फिर जो आपकी बेस्ट ऑफ बेस्ट परफॉर्मेंस हो सकती है वो आ जाएगी। तो तीन एक्सट्रीम क्या है? सबसे पहली बात तो मैं कह रहा हूं लास्ट ड्रॉप फॉर नीट, और इसके तीन एक्सट्रीम है, थ्री एक्सट्रीम चैलेंजेस। वो तीन एक्सट्रीम चैलेंज आपको नोट डाउन करने हैं और ये देखना है कि मैं इसमें से क्या फॉलो कर सकता हूं। देखो, सबसे पहला है कंटेंट डाइजेशन। हमारे में से 99% एस्पिरेंट्स साल भर एक ही चीज के ऊपर फोकस करते हैं, वो होता है कंटेंट इंजेशन। जितना हो सके उतना समेट लो, जितना हो सके उतना पढ़ लो, जितना हो सके उतना डीपीपी सॉल्व कर लो, नोट सॉल्व कर लो, बुक सॉल्व कर लो, बट वो एक चीज के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं, कंटेंट डाइजेशन पे। मैं आपसे एक बात पूछता हूं, आप चाहे जितना खाना खा लें, अगर उस खाने को आप सिर्फ इंजेस्ट कर रहे हैं और डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या आप ये उम्मीद करते हैं कि वो खाना आपकी बॉडी को नरिश करेगा? उस खाने से आपके शरीर में ग्रोथ होगी, उस खाने से आपकी बॉडी में वो ताकत आएगी जिसके लिए आप खा रहे हैं, वो मानसिक क्षमता आएगी जिसके लिए खा रहे हैं, वो स्किन में चमक आएगी जिसके लिए आप खा रहे हैं? नहीं आएगी। कंटेंट इंजेशन, खाने को खा रहे हो उससे कई गुना ज्यादा जरूरी है उसका डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन। तो पढ़ने से कई गुना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कंटेंट डाइजेशन और कंटेंट एब्जॉर्प्शन। अब कंटेंट डाइजेस्ट कैसे करते हैं? तो अगर आप रोज छह घंटे पढ़ते हैं, सिक्स आवर्स, आपको इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लो, फोर आवर्स और टू आवर्स।
आठ घंटे पढ़ते हैं तो छह घंटे और दो घंटे में डिवाइड कर लो। इस दो घंटे में आपको कंटेंट डाइजेशन और कंटेंट एब्जॉर्प्शन पे ध्यान देना है। कैसे ध्यान देना है? वो बेसिकली एक स्टूडेंट योगा है, स्टूडेंट मेडिटेशन है कि आप एक सेपरेट कॉपी बनाएंगे, सेपरेट कॉपी, उस सेपरेट कॉपी में let's see कोई सा भी एक चैप्टर है, मान लेता हूं मैं Chemistry इन डेली लाइफ का चैप्टर है, उस Chemistry इन डेली लाइफ के चैप्टर के आपने सारे के सारे टॉपिक्स यहां लिख लिए। क्या क्या लिख लिया आपने? आपने एनाल्जेसिक्स लिख ली, आपने एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स लिख ली, आपने एंटी माइक्रोबियल्स लिख ली, आपने एंटीहिस्टामिन्स लिख ली, आपने आर्टिफिशियल स्वीटनर्स लिख लिए, आपने एंटीबायोटिक्स लिख ली, आपने डिटर्जेंट्स लिख लिए। अब उस कॉपी में से सिर्फ टॉपिक देखना है कि एंटी फर्टिलिटी। अब उसके बाद में वहां पर इथेनाइल एस्ट्राडाइहोल है या नॉरएथिंड्रॉन है, ये थॉट्स उस टॉपिक को देखते ही आपके दिमाग में आने चाहिए। जहां पर टॉपिक को देखने के बाद उस कंटेंट के थॉट्स आपके पास नहीं आ रहे हैं, एनसीईआरटी खोलो देखो, एनसीईआरटी खोलो देखो। पता है इससे क्या होगा? बहुत बार जब एग्जाम आते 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 आपका एग्जाम देने से मन उठ जाता है ना कि यार इस बार कुछ नहीं होगा, अगली बार देते हैं, वो मन नहीं उठेगा, मन में शक्ति आएगी, दिमाग में शक्ति आएगी। और जब आपको टीचर या कोई भी जब पूछेगा कि इसका आंसर तेरे को आता है क्या, तो आप फटाक से आंसर दे देंगे, आपको डाउट नहीं होगा कि यहां पर क्या आएगा। तो हमें क्या करना है, कंटेंट डाइजेशन पे ध्यान देना है, कंटेंट इंजेशन पे सब लोग ध्यान दे रहे हैं कि ये खा लो, इसके नोट्स पढ़ लो, ये कंटेंट पढ़ लो, ये कंटेंट पढ़ लो। ये कंटेंट इंजेशन से ऊपर उठना है और कंटेंट डाइजेशन के साथ में कंटेंट एब्जॉर्प्शन पे फोकस करना है। डाइजेशन एब्जॉर्प्शन, डाइजेशन होगा तो एब्जॉर्प्शन अपने आप ही हो जाएगा। तो मेरा सबसे पहला चैलेंज आपको यह है कि आप इस बात को समझ जाएं कि सिर्फ इंजेशन से कुछ नहीं होगा। छह घंटे पढ़ रहे हो तो दो घंटे ये ध्यान लगाओ, इस ध्यान पर पूरा ध्यान लगाओ। एक ऊपर छत पे जाके बैठ गए या अपने रूम में जाके बैठ गए, एक कॉपी है उसमें से टॉपिक्स के नाम लिखे हुए हैं। एक चैलेंज। दूसरा चैलेंज, ये तो एक आपका पर्सनल चैलेंज हो गया। सेकंड चैलेंज क्या होगा? क्लासरूम में जब आप लोग पढ़ रहे हो, ये क्लासरूम चैलेंज कि क्लासरूम में आप जब पढ़ रहे हो तो क्लासरूम में टीचर हर एक दिन आपको बताएगा कि भाई इस लेक्चर में ये चार पॉइंट बहुत ज़्यादा काम के हैं, ये एक एग्जाम्पल जो मैंने कराया सुपर इंपॉर्टेंट है। आप उन तीन चार पॉइंट्स को आइसोलेट कर लो और उन तीन चार पॉइंट्स को आइसोलेट करने के बाद में एक जगह लिखो, ये आपकी होगी एक समरी कॉपी। मैं आपको फिर कह रहा हूं, आपकी नोट्स कॉपी से आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आपकी नोट्स कॉपी से आपका रैंक नहीं आएगा, आपका रैंक आएगा मेमोराइजेशन कॉपी से, जो सेपरेट कॉपी पहले मैंने बताई आपको, मेमोराइजेशन कॉपी, और दूसरी आपकी समरी कॉपी कि आपने उस कंटेंट को आइसोलेट किया, समरी कॉपी बनाई और आप डेली बेसिस पर उस समरी को देख रहे हैं। देखते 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 याद हो गई। याद जब एक बार आपको हो गई तो आप चलते फिरते कहीं पर भी जा रहे हैं आ रहे हैं, उस कंटेंट को दिमाग में चलाओ। आपके दिमाग में पिक्चर चलनी चाहिए बॉस, फिल्म चलनी चाहिए। और वो फिल्म के जी एफ टू या पुष्पा नहीं होनी चाहिए, वो फिल्म ये होनी चाहिए कि ये कंटेंट की समरी है। जिस दिन आपके दिमाग में फिल्म चलना चालू हो गई ना, तो आप सुपर हिट हो जाएंगे अपने आप। आपके दिमाग में जमाने भर की मूवीज की स्टोरी चलती है, ये कंटेंट समरी की स्टोरी आपके दिमाग में चलनी चाहिए। तो पहला मैंने आपको बोला कि आप मेमोराइजेशन कॉपी बनाओ और दूसरा मैं बोल रहा हूं समरी कॉपी बनाओ। ये काम हर सब्जेक्ट पे होना चाहिए, तब कॉन्फिडेंस आएगा यार कि अब क्या मैं फोड़ने वाला हूं। तीसरा चैलेंज ये है पेन चैलेंज। PAIN वाला पेन नहीं है, PEN वाला पेन है ना, पेन चैलेंज। आप कहीं पर भी पढ़ते हैं, जो भी आपका रूम है उसमें खाली डब्बा रख दो, डस्टबिन रख दो और ये सेट करो कि मैं इस साल डेढ़ सौ पेन खाली करने वाला हूं।
खाली करने वाला हूं। मतलब तकरीबन तकरीबन हर महीने पंद्रह पेन, पंद्रह पर मंथ। आप इन तीनों में से कोई सा भी एक काम करेंगे। देखिए ज़्यादातर बच्चे अभी ये कर रहे हैं कि मोबाइल के ऊपर उंगलियां चला रहे हैं, और मैं हमेशा आपको कहता रहा हूं कि मोबाइल के ऊपर उंगलियां चलाने से नहीं, पूरे दिन पेन चलाकर उंगलियां पिचकने से रैंक आता है। आप जो मैंने तीन कीवर्ड्स आपको बताए हैं, मेमोराइजेशन कॉपी, मेमोराइजेशन कैसे करना है उसका एक तरीका मैंने बता दिया है। पहले आपको कॉपी की हेल्प लेनी है, ये इमेच्योर लोगों के लिए है। फिर धीरे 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 आप प्रो हो जाओगे, प्रोफेशनल हो जाओगे, फिर आपको टॉपिक देखने के लिए कॉपी की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछ रहे थे कि मेमोराइजेशन करें कैसे, तो एक कॉपी में टॉपिक्स के नाम लिख लो, अभी आप इमेच्योर हो, फिर धीरे धीरे आपको उस कॉपी की जरूरत नहीं पड़ेगी। बट ये एक तरीका है मेमोराइजेशन कॉपी। दूसरा समरी कॉपी, और तीसरा 150 पेन चैलेंज। आप इसमें से कोई सा भी एक तरीका इस्तेमाल करते हैं तो आप अल्ट्रा परफॉर्मेंस देंगे। और अगर नहीं कर पा रहे हैं अपने लेवल पर, हमारे ऑफलाइन में आ जाओ, हम करवा देंगे आपसे ज़बरदस्ती, कूट के पीट के करवा देंगे। अभी यहाँ पर एमपी से, यूपी से, बिहार से, वेस्ट बंगाल से, हिमाचल से, महाराष्ट्र से, कर्नाटक से, गुजरात से, हर जगह से बच्चे आ रहे हैं। और बहुत शांत शहर है, हर एक सुविधा यहाँ पर है, और विशेष तौर पे वो Mentership है, क्योंकि पढ़ना देखो खुद को पड़ता है। ड्रॉपर बच्चे को कोई खींच के रखने वाला चाहिए, और वो हम खींच के आपको आखिर तक रखने वाले हैं। तो बिना किसी इश्यू के आप आ सकते हैं, बिना किसी समस्या के। मैं आपको बहुत बार कॉन्टैक्ट नंबर दे चुका हूँ कि आपको एडमिशन अगर आप लेना चाहते हैं तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर आगे प्रोसीड करें, double nine two nine eight six four triple two. इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, यहाँ पर आ सकते हैं, और जो बच्चे यहाँ पर आ चुके हैं उनसे आप बात कर सकते हैं, कर सकते हैं। आखिरी बात, आज रात आठ बजे जो हिंदी माध्यम वाले बच्चे हैं उनके लिए बैच लॉन्च हो रहा है ऑनलाइन, MSP जुनून। MSP तो है ही वहाँ पर, लेकिन जुनून है, क्योंकि मैं देखा हूँ हिंदी मीडियम वाले बच्चों में जो जुनून है ना, वो इंग्लिश वालों में उतना तो भाई नहीं होता है, नो डाउट एट ऑल। तो जुनून मैं देख रहा हूँ लगातार, वो कमेंट किए जा रहे हैं यूट्यूब पे कि सर ये देखो, ये देखो, ये हमारा हमारा ध्यान रखो। तो MSP जुनून आज रात को आठ बजे आ रहा है। फिलहाल बायोलॉजी और Chemistry के लिए लॉन्च कर रहे हैं, हिंदी में रहेगा प्योरली, बशर्ते आप होमवर्क करें और शिद्दत से चीज़ प्रोसीड करें, फीस उतनी रहने वाली है। तो आज रात को आठ बजे मिलते हैं। बट अगर आप इन तीन में से कोई सा भी एक चैलेंज ले पाते हैं तो ये आपका आखिरी ड्रॉप होगा, ये मेरा प्रॉमिस है। Thank you so much.